हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं दुष्यंत कुमार आपका Bharat Academy by Dushyant channel में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम ssc GD के लिए reasoning का मॉक टेस्ट नंबर फोर लेकर आए हैं, जो आपके बिल्कुल पेपर पर बेस है। ठीक है, तो दोस्तों अपना प्यार ऐसे ही वीडियो में बनाए रखना। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन पर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन क्या कहता है, देखो क्वेश्चन नंबर मैंने श्रृंखला दे रखी है। देखो पाँच से दस हुआ, दस से बीस हुआ, बीस के बाद पैंतीस हुआ और पैंतीस के बाद क्वेश्चन मार्क। तो पाँच से दस हमारा पहले पाँच का डिफरेंस आ रहा है, दस से बीस का हमारा कितना हुआ, दस का। ठीक है, देखो पाँच, अगर पाँच पाँच जोड़ा दस, दस में दस जोड़ दे बीस, और बीस में अगर हमने पंद्रह जोड़ दिए हमारा कितना बनेगा, पैंतीस। तो हमारा सिंपल सी बात सीरीज है, पहले पाँच जुड़ा फिर दस जुड़ा फिर पंद्रह, तो अब हमारा क्या जुड़ने वाला है, बीस जुड़ने वाला है। अगर थर्टी फाइव में अगर हमने बीस ऐड कर दिया, ठीक है, तो थर्टी फाइव में अगर हमने बीस ऐड करा तो हमारा कितना बन जाएगा, तीस बीस पचास, तो पचपन बनेगा। ठीक है, तो आपका इसमें ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो आपकी सीरीज सिंपल है, पाँच दस पंद्रह और बीस। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर टू पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में क्या कहता है, देखो क्वेश्चन नंबर टू कहता है दिए गए शब्दों को, शब्दों में अक्षरों को कित, कितनी ही बार प्रयोग करके नीचे दिए गए वैकल्पिक शब्दों में से कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता। ठीक है, तो अब हम चेक करते हैं। ठीक है, तो पहला चेक करते हैं, देखो कौन सा नहीं बनाया जा सकता, F I double L S. ठीक है, तो F I double L S, तो पहला तो हमारा बनाया जा सकता है। ठीक है, तो तो दूसरा चेक करते हैं एफ I L E S, तो एफ I L E, देखो तो हमारा ये दूसरा ही नहीं बनेगा। ठीक है, तो सिंपल सी बात है, हमारा कौन सा दूसरा ऑप्शन नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा, इसमें आपके लिए ई दे रखी है और इसमें कहीं भी आपके लिए ई नहीं दे रखी है। ठीक है, तो इसमें आपसे पूछा भी क्या है, नहीं बनाया जा सकता, तो आपका कौन सा नहीं बनेगा, तो ऑप्शन नंबर बी आपका नहीं बनाया जा सकता। ठीक है, तो आपका इसमें ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट बैठ जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, ए को कूट भाषा में दो लिखा जाता है। देखो ए हमारा एक पर आता है, ए को हम क्या लिख रहे हैं दो, बी को हम क्या लिखते हैं तीन लिखते हैं, यानी कि उनके नंबर से हम एक एक्स्ट्रा लिख रहे हैं उनमें ऐड करके। ठीक है, तो फेस को उसी कूट भाषा में कैसे लिखेंगे, तो फेस हमारा देखो एफ कितने पर आता है, एफ हमारा सिक्स पर आता है, लेकिन हमें एक ऐड करना है, तो हमने एक ऐड करा तो हमारा कितना आएगा, सेवन आएगा। ठीक है, एफ के लिए सेवन, तो हमारा ऑप्शन जो किससे स्टार्ट होगा, सेवन से स्टार्ट होगा, तो हमें सिक्स वाले तो ऑप्शन काट ही देने हैं। ठीक है, तो अब सेवन, ए हमारा किस पर आता है, एक पर आता है, लेकिन हमें एक और ऐड करना है, तो एक और एक कितना हो जाएगा दो, तो दो पे हमारा क्या आता है बी, यानी कि तो सिंपल सी बात है सेवन और टू आएगा। ठीक है, तो इसमें तो थ्री से स्टार्ट हो रहा है, तो ये तो नहीं बनेगा, तो हमारा ऑप्शन नंबर ए बचा, तो हमारा ऑप्शन नंबर ए ही इसका बनेगा। तो फेस की वैल्यू कितनी बनेगी, सात दो चार छह। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर फोर कहता है श्रीमती किरण गांधी स्क्वायर कलकत्ता से से चलती है, ठीक है। वह अपनी कार छः किलोमीटर पश्चिम की ओर चल चलाती है, तो अपनी कोई यहाँ से चलाती है, तो छः किलोमीटर उन्होंने पश्चिम की ओर चली, तो छः किलोमीटर पश्चिम इधर की तरफ होएगा, और अपनी दाईं ओर घूम कर चार किलोमीटर चलती है, तो दाईं हमारा कहाँ आएगा, ऊपर जाएगा। तो हम इसे ग्राफ नीचे बनाते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो हमारी श्रीमती जी यहाँ पे से चली, यहाँ पर ये छः किलोमीटर चली, तो फिर दाएं मुड़ी, दाएं मुड़ी कितने, चार किलोमीटर, ठीक है। फिर कार को दाईं ओर घुमाती हैं और छः किलोमीटर चलती है, फिर दाईं हमारा कैसे आएगा, यहाँ इधर ही तो आएगा। वह आरंभिक स्थल से कितनी दूरी पर, देखो ये छः ऊपर चला छः नीचे है, तो हमारी देखो ये दूरी चार, तो हमें क्या ये वाली दूरी निकालनी है। तो जब ये हमारी दूरी ये वाली चार बैठ रही है, तो ये भी हमारी कितनी आएगी, ये भी हमारी चार आएगी। तो कितनी दूरी पर है, तो वो चार किलोमीटर है, तो आपका चार किलोमीटर ऑप्शन नंबर सी दे रखा है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट बैठेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। देखो यदि किसी दर्पण को एम एन पर रखा जाए तो दी गई आकृति में कौन सी आकृति प्रश्न आकृति का सही प्रतिबिंब होगी, ठीक है। तो देखो ये वाली आकृति है, तो सिंपल सी बात है, ये हमारे किधर जाएगा, ये हमारा इधर आ जाएगा, ठीक है। तो ये वाला बॉक्स इधर से घूम के कहाँ आएगा, ये इधर आएगा, तो यहाँ ट्रायंगल ऐसे बनेगा। देखो ट्रायंगल थोड़ा ठीक नहीं बना, ठीक है। देखो ट्रायंगल हमारा कुछ इस टाइप का बनेगा और ये बॉक्स हमारा इस टाइप से बनेगा, कुछ बनेगा नहीं बनेगा। तो पहले हमें ये चेक कर लेते हैं। देखो ये तो हमारा इधर की तरफ बनना, ये इधर की तरफ बनना है, ठीक है। और इसमें ट्रायंगल उल्टा दे रखा है, तो ये भी नहीं बनेगा क्योंकि ट्रायंगल तो हमारा सीधा ही रहेगा, ठीक है। तो हमारा एक ऑप्शन बचा। देखो आपको फिर कुछ करने की जरूरत भी नहीं है ज्यादा, आपको थोड़ा सा लॉजिक लगाना है, उसके बाद आपका आंसर निकल जाएगा। तो आपका ऑप्शन नंबर सी इसमें बिल्कुल राइट बैठ रहा है, नहीं बैठ रहा है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी इसमें बिल्कुल राइट बैठ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। देखो ये कहता है दिए गए समीकरणों संतुलित करने तथा स्टार चिन्हों के स्थान पर प्रतिस्थापित करने के लिए गणितीय चिन्हों का सही क्रम समूह चुनिए, ठीक है। तो हमें करना क्या है, सिंपल सा ऑप्शन रख के देखना है। देखो पहला क्या करा, सोलह चार, और डिवाइड हमारा कौन से पर है, डिवाइड हमारा इस पर आएगा बी वाले पे, तो पांच से पांच से डिवाइड करेंगे चार को, तो ये डिवाइड होगा, तो पहला तो हमारा ऑप्शन नहीं होगा। सेकंड ऑप्शन पुट करते हैं। देखो पहला डिवाइड हो जा रहा है, ठीक है, तो क्योंकि चार सोलह को डिवाइड कर रहा है तो हम क्या रखेंगे, सोलह डिवाइड चार और प्लस पाँच equal to nine multiply one, ठीक है। तो देखो चार को सोलह से डिवाइड कर, चार चौक सोलह, तो चार प्लस पाँच इक्वल टू नाइन वन जा नाइन, चार पाँच हमारा नौ इक्वल टू नौ बैठा। तो देखो इससे समीकरण संतुलित होगी ही नहीं होगी, तो आपका लिए ऑप्शन नंबर बी से ही आपकी समीकरण संतुलित संतुलित हो जाएगी, ठीक है। तो आपका इसमें क्या आएगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट बैठ जाएगा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट चलते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, दी गई आकृति को कौन सी एक आकृति पूर्ण करेगी, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, देखो आपके इसमें तीन तीन वो है, तो आपके तीन बिंदु कहाँ आएंगे, एक दो और कुछ इस टाइप से तीन बिंदु आएंगे नहीं आएंगे। तो पहले इन्हें चेक करिएगा ये कहाँ बैठेंगे। देखो ये तो ऊपर कोने में आ रहा है तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा, ये उल्टा विपरीत जा रहा है, ठीक है। तो हमारा एक बात बताइए, जब ये गोला जाएगा कुछ इस टाइप बनेगा, तो ये बी में भी नहीं आ रहा, ये सी में भी नहीं आ रहा, बी का है ये भी उल्टा दिखा रखा है। आपका सिर्फ एक गोला मैच कर रहा है, वो भी ए वाला, क्योंकि अगर आप ए को यहाँ लगाएं, देखो आप पॉइंट से गोल से ही लगा सकते हो कि वो किधर की तरफ जाएगा। तो आपका ये एक ऑप्शन नंबर ए में ही दे रखा है जो आपका राइट बैठेगा, बाकी तो सारे गलत दे रखे हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट चलते हैं। देखो लोमड़ी चालाक होती है, ठीक है, लोमड़ी चालाक, तो खरगोश कैसा होता है? लोमड़ी अगर हमारी चालाक हुई तो खरगोश कैसा हुआ? तो सिंपल सी बात, साहसी होता है खरगोश। खरगोश तो देखते नहीं भाग जाता है किसी व्यक्ति को, ठीक है। खतरनाक होता है खरगोश, खतरनाक होता है, वो तो छुप छुप के बेचारा भागता रहता है, ठीक है। डरपोक, हाँ सिंपल सी बात है। देखो खरगोश कौन होता है? डरपोक होता है। देखो लोमड़ी चालाक होती है, खरगोश डरपोक होता है। थोड़ी सी आवाज भी आए तो खरगोश दौड़ने लग जाता है, ठीक है। चलिए इसका नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन हमारा क्या कहता है, देखिए क्वेश्चन नंबर टेन कहता है, देखो चौबीस एक सौ छब्बीस रेशियो अड़तालीस और क्वेश्चन मार्क दे रखा है, ठीक है। तो चौबीस को देखो हमें करना क्या है, देखो सिंपल सा एक इसमें देखो आप लॉजिक लगा सकते हो, बाकी मैं बता रहा हूँ, ठीक है। देखो अगर हम चौबीस को पाँच से मल्टीप्लाई करें, चौबीस पंजे कितना होता है एक सौ बीस, ठीक है। और इन दोनों के सम करें, चार और दो कितना हुआ छः, अगर इसमें हमने ऐड कर दिया तो हमारा कितना बचेगा एक सौ छब्बीस, बना नहीं बना, ठीक है। तो चौबीस में अगर हमने पाँच से मल्टीप्लाई करी और दो और चार को ऐड करके इसमें कर दिया तो एक सौ छब्बीस हमारा आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम कुछ इस टाइप सेकंड वाले को चेक करते हैं। देखो अड़तालीस में हम क्या करेंगे, पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे, करेंगे नहीं करेंगे, तो अड़तालीस में पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा कितना आएगा बताइए, अड़तालीस से पाँच अट्ठे चालीस, जीरो पाँच चौक बीस चौबीस, दो सौ चालीस आएगा, ठीक है। तो हमारा कितना आया दो सौ चालीस आया, ठीक है। और आठ चार को हमने आठ चार को ऐड करा तो आठ और चार हमने इन दोनों को सम करा, ठीक है। चार और आठ को कितना होगा बारह, तो दो सौ चालीस में अगर हमने बारह ऐड कर दिया तो हमारा कितना बैठेगा, ठीक है। तो दो सौ चालीस में हमने बारह को ऐड करा तो हमारा कितना बैठ जाएगा दो सौ बावन बैठेगा, ठीक है। तो दो सौ बावन आपके ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है, तो आपका ये ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट बैठेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। कोई नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, देखो ये कहता है दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द संख्या अक्षर समूह को चुनिए। तो आपका कमरा अलग होता है, चैम्बर होता है, बरामदा होता है, कैबिन अलग होता है, ठीक है। देखो आपने देखा होगा आप, आप देखिएगा, एक देखो कमरा हुआ, चैम्बर हुआ और कैबिन हुआ, इन तीनों की शेप्स भी हमेशा कैसी होती है, एक समान होती है, ठीक है। अगर हम सिंपल जी एक बात बताइए, अगर हम एक कमरा बनाते हैं, कमरे को हम चैम्बर भी बना सकते हैं, कैबिन भी बना सकते हैं, नहीं बना सकते, ठीक है। और लेकिन बरामदे को ना तो हम कमरा वैसे उसे मतलब कि वैसे मॉडिफाई करके बना सकते हैं, कैबिन बना सकते हैं, चैम्बर बना सकते हैं, लेकिन वो टेम्परेरी होगा। लेकिन एक कमरा, चैम्बर और कैबिन में कोई ज़्यादा फर्क नहीं होता है, ठीक है। कमरे के अंदर ही चैम्बर बनाया जाता है और कैबिन भी, ठीक है। तो बरामदा इनमें सबसे अलग लग रहा है, नहीं लग रहा है, जो सबसे डिफरेंट है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी इसमें बिल्कुल राइट बैठ जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट करते हैं। देखो ये कहता है दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द संख्या या अक्षर समूह को चुनिए। तो आपका क्वेश्चन क्या कहता है, ठीक है, आपको इसमें क्या करना है, विषम को चुनना है। और विषम कैसे चुनोगे, ठीक है, चलिए देखते हैं। देखो एल हमारा कितने पर आता है, एल हमारा ट्वेल्व पर आता है, जे हमारा कितने पर आता है, दस पर आता है, एन हमारा चौदह पर आता है, पी हमारा सोलह पर आता है। देखो दस में से अगर हमने दो घटाए तो हमारे कितने बारह में से क्या दो घटाए दस, दस में प्लस हमने चार ऐड कर दिया और चौदह में फिर हमने कितना कर दिया, दो ऐड कर दिया, ठीक है। तो माइनस दो प्लस चार और फिर प्लस दो, ठीक है। देखो तो आपकी सीरीज क्या बनी, माइनस दो प्लस चार प्लस के दो, ठीक है। पहले में तो ये हो गया, दूसरे की सीरीज चेक करते हैं, ई सी जी आई। तो ई हमारा कितने पर आता है, पाँच पर आता है, सी हमारा तीन, तीन पर आता है, जी हमारा सेवन पर आता है और आई हमारा नाइन पर आता है। देखो पाँच में से दो गए, ठीक है, तीन बचेगा, तीन में हमने चार जोड़ा सात बटेगा, और सात में से सात में फिर हमने दो ऐड कर दिया तो हमारा नौ बैठेगा। तो माइनस दो प्लस चार माइनस दो, ठीक है। तो आपके लिए सीरीज ठीक चल रही है, नहीं चल रही है, दूसरे में भी चल रही है। चलिए तीसरे को ऐड कर चेक करते हैं। देखो सी हमारा तीन पर आता है, ए हमारा एक पर आता है, ठीक है, और एफ हमारा सिक्स पर आता है और जी हमारा सेवन पर आता है। देखो तीन में से दो गया, एक बैठा, एक में अगर हमने पांच जोड़ रहा है, ठीक है, जब भी तो सात बनना है, और फिर उसके बाद एक जुड़ रहा है, जब भी तो हमारा सात बनना है, ठीक है। तो ये सीरीज हमारी गलत हो चुकी है, नहीं हो चुकी है। हमारी सीरीज थी माइनस दो प्लस चार और प्लस दो, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर सी इनमें विषम बैठेगा, तो सबसे अलग हुआ हमारा ऑप्शन नंबर सी, तो आपका ऑप्शन नंबर सी ही इनमें सबसे अलग है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोलता है दिए गए विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जिसमें दी गई संख्याओं का समूह निम्नलिखित समूह से समान हो। तो आपको इसमें करना क्या है, सिंपल सी एक बात, एक लॉजिक लगाना है आपको, ठीक है, ज्यादा कुछ करना नहीं है वैसे। देखो आपको सबसे पहले तो इनका डिफरेंस देखना होता है। देखो छह से और चौदह का डिफरेंस कितना होता है, ठीक है, छह से चौदह का, छह में अगर हमने आठ जोड़े तो हमारा कितना बनेगा, चौदह बन जाएगा। चौदह से और सोलह का कितना, चौदह से और तीस का कितना डिफरेंस है, चौदह में अगर हमने सोलह ऐड करे तो हमारा कितना बैठेगा, तीस। यानी कि देखो आठ दूनी सोलह, यानी कि पहले का जो अंतर है दूसरे में डबल हो जाएगा, ठीक है। तो आपका लॉजिक क्या लगाना है आपको, पहले में आपका सिंगल है तो दूसरे में आपका वो अंतर डबल हो जाना है, ठीक है। चलिए अब हम ऑप्शन से चेक करते हैं। देखो पहला हमारा चार है और सोलह, तो कोई सोलह अगर में से अगर हम सोलह और चार का डिफरेंस हमारा कितना, बारह का, ठीक है। फिर अट्ठाईस और सोलह का डिफरेंस कितना होता है, आठ में छः गए दो, एक, बारह का। तो इसमें तो देखो बराबर डिफरेंस दे रखा है, तो ये तो ऑप्शन आपका बनेगा नहीं। ऑप्शन सेकंड को चेक करते हैं। देखो सात में पाँच, सात में और बारह का डिफरेंस कितना है, सात पाँच बारह, ठीक है। तो पाँच का डिफरेंस, बारह से बाईस का कितना डिफरेंस है, दस का, ठीक है। तो आपका लॉजिक क्या था, पहले में सिंगल था, दूसरे में वो अंतर डबल हो रहा है, तो यहाँ पाँच था यहाँ डबल है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी इसमें बिल्कुल राइट बैठेगा। तो बाकी इनमें ये लॉजिक नहीं बैठने वाला है, अगर आपका एक में लॉजिक सही बैठ रहा है तो, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर बी इसमें बिल्कुल राइट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो निम्नलिखित शब्दों को अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार क्रम में रखें। तो सिंपल सी बात है, पहला में देखो I N V, देखो I N V तो इन तीनों में ही दे रखा है, ठीक है। तो I N V को तो हम काट देंगे, I N V तो हमने काट दिया। उसके बाद ई आएगा, ओ आएगा, ए आएगा और ई, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा क्या आएगा, ए आएगा, ठीक है। इनमें देखो सारे वी तक काटने के बाद हमारा ए हमारा किसमें आ रहा है, चौथे में आ रहा है। तो सिंपल सी बात है, हमारा जो आंसर स्टार्ट होगा वो फोर्थ वाले से स्टार्ट होने वाला है। तो ये तो हमारा सी वाला तो ऑप्शन है नहीं। फिर उसके बाद देखो हमने फोर्थ हटा लिया, ठीक है, देखो फोर्थ आ गया। फिर हमने वी के बाद एक आप चेक करिएगा, वी हटाने के बाद आपका फिर कौन सा शब्द आएगा, देखो फिर पहले ई आता है, ओ आता है, आई होता है, ई। ई आप इसमें दो दे रखे हैं, ठीक है, पहले और पांचवें में। तो सिंपल सी जाहिर सी बात है, इसमें या तो पहला आएगा ई चार के बाद या फिर पांचवा आएगा। तो ई ई हटाने के बाद ई इसमें से भी हटा दिया हमने और इसमें से भी हटा दिया, तो इसमें एन बचा, नीचे इसमें एस बचा। तो पहले एन आता है या एस आता है, तो पहले हमारा एन आता है, तो हमारा इसमें इसके बाद क्या आएगा, फर्स्ट ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है, फर्स्ट। फिर उसके बाद हमारा आएगा पांचवा, ठीक है। तो आपको देखो ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं। देखो चार एक पांच से स्टार्ट कौन सा हो रहा है, चार पांच, ये तो नहीं हो रहा, चार दो, तो हमारा ऑप्शन नंबर चार एक पांच से हो रहा है। फिर उसके बाद तीन आएगा, फिर उसके बाद दो आ जाएगा, ठीक है। तो आपका जो सीरीज चलेगी कौन सी चलेगी, ऑप्शन नंबर फोर वाली चलेगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो ये कहता है एक पंक्ति में खड़े हुए पांच सदस्यों में यू के दाईं ओर और तथा क्यू के बाईं ओर आर है, ठीक है। देखो आर हमारा कहाँ है, बीच में है, ठीक है। यू के तो दाईं ओर है, यू के यू के हमारे दाईं ओर हुआ, ठीक है, और क्यू के बाईं ओर, क्यू के हमारे कितने हो गए, ये क्यू के बाईं ओर हुआ, ठीक है। फिर क्वेश्चन कहता है तथा एस के तथा नहीं क्यू के दाईं ओर एस, ठीक है, एस के बाईं ओर और पी के पी है, ठीक है, क्यू के दाईं ओर, ठीक है, क्यू के दाईं ओर तथा एस के बाईं ओर पी है, ठीक है, क्यू के दाईं ओर, तो क्यू के दाईं ओर तो इधर होगा पी यहाँ बैठेगा, और एस के ये कितना दाईं ओर, तो एस हमारा यहाँ आएगा जब भी तो इसके दाईं ओर बैठेगा। तो इसमें पूछा जाएगा इस पंक्ति के माध्यम में विद्यमान सदस्यों को ढूंढिए। विद पंक्ति के बीच में कौन है हमारा, क्यों बैठा है बस, इधर पी है, इधर पी एस है, इधर you are है, तो हमारे बीच में कौन बैठा है, क्यों बैठा है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी जो है क्यू बिल्कुल राइट बन जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो ये कहता है कितने समय में एक बंदर 60 फीट लंबे पेड़ के शीर्ष पर पहुंच जाएगा, ठीक है। हमारा पेड़ है कोई और कितना है, 60 फीट लंबा है। यदि वह एक सेकंड में 3 फीट उछलता है, एक सेकंड में 3 फुट तो हमारा ऊपर गया, ठीक है, और तुरंत 2 फुट नीचे आ जाता है, यानी कि देखो 2 फुट नीचे आ गया, तो सिंपल सी बात है एक सेकंड में हमारा 1 फुट चढ़ रहा है, ठीक है, तुरंत 2 फीट गिर जाता है। तो सिंपल सी बात है हमारा 60 फुट था तो हमारी एक छलांग हम निकाल लेते हैं, ठीक है। एक छलांग हम क्यों निकाल लेते हैं, देखो जब वो है 57 पर होगा, जब वो लास्ट वाली छलांग मारेगा तो एक बार में ऊपर पहुंच जाएगा, जब ऊपर पहुंच जाएगा तो नीचे आने का कोई मतलब नहीं रहेगा। तो हमारा कितना बचा यहाँ पे, अगर 60 में से अगर हमने 3 हटा दिया तो हमारा कितना बचेगा 57, ठीक है। तो एक सेकंड में एक बार जा, एक जा रहा है, यानी कि देखो, यानी कि ठीक है, तो सत्तावन सेकंड में सत्तावन तक तो चला जाएगा, तो 57 में 57 तक पहुंचा, और लास्ट की जो 58वीं छलांग लगाएगा तो वो डायरेक्ट ऊपर पहुंच जाएगा प्लस एक, तो हमारी कितनी 58, यानी कि 58 छलांग में हमारा कब पहुंच जाएगा, ऊपर पहुंच जाएगा। तो 58 छलांग यानी कि एक सेकंड में एक छलांग है तो 58 सेकंड में 58 छलांग बैठेंगी, तो आपका ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट बैठेगा, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। एक आम का पेड़ और एक नारियल का पेड़ समान ऊंचा है, ठीक है, मैंगो बराबर नारियल, ठीक है, कोकोनट, ठीक है, तो मैंग आम का पेड़ जो है हमारे नारियल के बराबर है। केले का पेड़ ताड़ के ताड़ के पेड़ से नाटा है, तो हमारा केला है, केला का पेड़ है, तो केला का पेड़ हमारा कैसे ताड़ से नाटा है, तो यानी कि ताड़ का बड़ा हुआ। फिर वो कहता है अमरूद का पेड़ केले के पेड़ से नाटा है, तो अमरूद हमारा केले से भी नीचा नीचा हो गया, ठीक है, अमरूद हमारा केले से भी नीचा हुआ।
फिर वो कहता है लेकिन आम के पेड़ से ऊंचा है और अमरूद हमारा, देखो आम हमारा किससे है, इससे भी नीचे हो गया, ठीक है। जब आम हमारा इससे नीचे है तो कोकोनट नारियल का पेड़ भी इससे इसी के बराबर था, नारियल भी तो इसी के बराबर था, तो आम और नारियल दोनों एक दूसरे के बराबर बैठे, ठीक है। ये नारियल लिखा है मैंने, ठीक है। तो इनमें सबसे कौन सा पेड़ ऊंचा है, तो ऊंचा तो कौन हुआ, ऊंचा तो सिर्फ हमारा ताड़ का पेड़ ही हुआ, ठीक है। तो ऊंचा किसमें हुआ, हमारा ताड़ का पेड़ हुआ, तो ऑप्शन नंबर इसका बी बिल्कुल राइट बैठेगा, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। देखो ये कहता है निम्नलिखित कथनों के अनुसार कौन सा सत्य गलत है। देखो ऊपर का छोड़ते हैं, हाँ देखो ये है मेन चीज, सभी फावड़े औजार हैं। हमारे यहाँ क्या दे रखा, फावड़े दे रखे, सभी फावड़े औजार हैं, ठीक है, औज, औजार हैं, कोई फावड़ा पात्र नहीं है, ठीक है, कोई फावड़ा पात्र नहीं। देखो पात्र इसमें दो आपके वो गोले बन सकते हैं, तो पात्र एक तो यहाँ अलग बन सका, कोई फावड़े को नहीं कर रहा, लेकिन कुछ औजार भी तो पात्र हो सकते हैं, तो दूसरी हमारी आकृति यहाँ बनेगी, ठीक है। ये करा कम से कम कुछ फावड़े पात्र हैं, देखो इसी के हिसाब से तो कुछ फावड़े जो है पात्र बन सकते हैं, ठीक है। कोई फावड़ा पात्र नहीं है और इसके हिसाब से कोई फावड़ा पात्र नहीं बनेगा, ठीक है। तो या तो निष्कर्ष इसमें फर्स्ट आएगा या निष्कर्ष सेकंड, क्योंकि इसके हिसाब से आपके बैठ रहे और इसके हिसाब से आपके नहीं बैठ रहे, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए ही बन जाएगा, या तो निष्कर्ष फर्स्ट बनेगा या निष्कर्ष सेकंड, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, ठीक है, दिए गए आकृति में कौन सी विकल्प आकृति में छुपी हुई है। तो हम इसे आकृति को चेक करते हैं, देखो कौन से में छुपी हुई होगी ये वाली आकृति, तो ये वाली ए में, ठीक है, तो ये वाली जो आकृति आपकी सी में छुपी हुई है, ठीक है। ये आकृति कौन से में छुपी हुई है, सी में छुपी हुई है, ठीक है। तो दोस्तों आपको आपका प्रैक्टिस सेट आज यहीं समाप्त होता है, ठीक है। तो दोस्तों आपके लिए अगर आपको हमारे प्रैक्टिस सेट अच्छा लगे, अगर आप हमारे प्रैक्टिस सेट की वीडियो और चाहते हैं तो हमें कमेंट में बताएं। अगर हम आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। तो thank you all of you.